जिले के रावतभाटा इलाके में आज एक बड़ा हादसा हो गया। कोटा से घूमने आए दो छात्र पाड़ाझर झरने में डूब गए। पुलिस और प्रशासन के तमाम प्रयासों के बाद भी उनका पता नहीं चल पाया। बूंदी से एसडीआरएफ की टीम बुलाई गई। उपखंड अधिकारी दीपक खटाना और पुलिस उपाधीक्षक प्रभुलाल कुमावत भी मौके पर पहुंचे। पता चला है कि एक छात्र कुंड में डूब रहा था, उसे बचाने के प्रयास में दूसरा भी हादसे का शिकार हो गया। दोनों ही कोटा राजस्थान टेक्निकल यूनिवर्सिटी के बीटेक द्वितीय वर्ष के छात्र बताए गए। पुलिस उपाधीक्षक कुमावत ने बताया कि आरटीओ कोटा से छात्रों का एक दल पाड़ाझर झरने पर घूमने के लिए आया था। सीकर निवासी लक्ष्य अग्रवाल और झुंझुनू निवासी सौरभ सिहाग झरने पर थे। इस दरमियान गर्मी को देखते हुए लक्ष्य अग्रवाल कुंड में नहाने उतर गया और गहराई में चला गया। हालांकि उसने कमर में रस्सी बांध रखी थी, लेकिन दूसरी ओर से खींचने के दौरान रस्सी टूट गई और रस्सी के साथ सौरभ सिहाग खींचकर कुंड में जा गिरा। एकाएक इस घटना से छात्रों में खलबली मच गई और तत्काल पुलिस और प्रशासन की सूचना दी गई। उन्होंने बताया कि गोताखोरों को बुलाया गया, लेकिन दोनों का पता नहीं चल पाया। उनकी तलाश के लिए बूंदी से एसडीआरएफ की टीम बुलाई गई है। फिलहाल दोनों की तलाश जारी है। लोगों का कहना है कि यहाँ हर वर्ष हजारों की संख्या में लोग घूमने आते हैं, लेकिन उनके सुरक्षा के लिए प्रशासन द्वारा कोई व्यवस्था नहीं की गई। उसी का नतीजा है कि हर वर्ष कोई ना कोई हादसे का शिकार हो जाता है। गत वर्ष भी कोटा से आए एक जूनियर इंजीनियर की डूबने से मौत हो गई थी। लोगों द्वारा प्रशासन को पाड़ाझर झरने पर चेतावनी सूचक बोर्ड लगाने के साथ यहां गार्ड की व्यवस्था करने की मांग की है, ताकि लोगों को हादसे का शिकार होने से बचाया जा सके।